हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका HM Chef Sunaina में। आज का टॉपिक है PHD। आप जब मास्टर डिग्री कर लेते हैं तो PHD में आपको क्या-क्या सिखाया जाता है, तो आज हम इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। इस वीडियो का आप एंड तक जरूर देखिए। तो सबसे पहले जब आप मास्टर डिग्री कर लेते हैं, मास्टर डिग्री जो होती है वो दो साल की होती है, जो PHD होती है वो होती है चार साल की। तो PHD जब आप करते हैं तो PHD में आपको जो है रिसर्च करना सिखाया जाता है कि कौ-, जैसे, अ, सपोज आप कलनरी आर्ट्स की जो है PHD कर रहे हो तो उसमें आपको फूड से रिलेटेड ही आपको बताया जाएगा कि ये फूड को कैसे, अ, मतलब न्यू आइडियाज आपको आने चाहिए और कुछ भी चीज़ का आप क्या बनाते हो, रिसर्चिंग आप करते हो, तो ये सब जो है आपको एक PHD में बताया जाता है। doctoratedegree आपको मिल जाती है। इस डिग्री के बेनिफिट क्या है अगर आप PHD करते हैं? PHD जब आप कर लेते हैं तो इसमें आप as a, H O D, as a principal, as a director, ये आप जो है कॉलेज या यूनिवर्सिटी में आप एकदम लग सकते हैं। और आप जो है, अ, जब आप रिसर्चर बन जाते हैं तो आप अपनी खुद की एक बुक भी लिख सकते हैं। अगर आपने अपनी खुद की बुक लिखी है, आपने जो रिसर्च किया है, क्यों कोई न्यू आइडिया है, किसी फूड में आपने जो है न्यू टेक्निक अपनाई है और कुछ न्यू इनोवेशन किया है, तो उसके बारे में अगर आप कोई भी बुक लिखते हैं तो आप एक जो है राइटर भी बन जाते हैं। और PHD के ये बेनिफिट ये भी है कि अगर आप अपना खुद का एकेडमी खोलते हैं तो आपको, अ, इस चीज़ की नॉलेज भी होएगी और आपको पता भी चल जाएगा कि एकेडमी खोलने में आपको कितना बेनिफिट होएगा और कितना आपको लॉस होएगा। तो ये सब आपको पहले से ही जो है आपको आइडिया भी हो जाता है। और PHD करने के बाद जैसे कि मैंने बताया कि आप किसी कॉलेज के जो है प्रिंसिपल, एचओडी आप लग सकते हैं, इसी तरह आप यूनिवर्सिटी में भी आप प्रिंसिपल और एचओडी लग सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए एंड बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो अब नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल and bye bye, take care.